नमस्कार दोस्तों, live study platform YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं विमांकन की नई सीरीज, विमांकन के प्रकार के बारे में, कि विमांकन के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो हम आज पढ़ने वाले हैं विमांकन के प्रकार के बारे में, टाइप्स ऑफ डायमेंशन के बारे में। हमने पिछली वीडियो में इससे पहले विमांकन के परिचय के बारे में पूरा पढ़ चुके हैं। क्या पढ़ चुके हैं हम पूरा, यानी विमांकन का पूरा परिचय का परिचय पढ़ चुके हैं, इंट्रोडक्शन, यानी विमांकन क्या होता है, ठीक है, विमांकन की क्या आवश्यकता है, इंपॉर्टेंस हम पढ़ चुके हैं इसका, ठीक है, क्या आवश्यकता है, ठीक है। उसके अलावा हम इसके विमांकन के कौन-कौन से एलिमेंट होते हैं वो पढ़ चुके हैं, और विमांकन के हम क्या पढ़ चुके हैं, सिस्टमों के बारे में पूरा हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इसी क्रम में मैं आपको आज विमांकन के प्रकार के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ कि विमांकन के प्रकार क्या होते हैं। तो आप लोग दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें और subscribe ज़रूर करें, ठीक है। तो इसी क्रम में मैं लाइव स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी को हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आगे चलते हैं, देखिए देखिए आज हम पढ़ते हैं टाइप्स के, यानी सबसे पहले है विमांकन के प्रकार चेन डायमेंशन। कौन सा प्रकार है? चेन डायमेंशन है सबसे पहले। अब चेन डायमेंशन को हम हिंदी में कहते हैं श्रृंखला डायमेंशन। अब ये होती क्या है, जब किसी वस्तु के हम डायमेंशन देते हैं, मैंने बताया कि डायमेंशन क्या होता है। डायमेंशन देने के लिए हमें डायमेंशन तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। उसमें सबसे पहले डायमेंशन लाइन, डायमें-, ये डायमेंशन लाइन होती है। उसके बाद जो ये खड़ी हुई लाइन है ये एक्सटेंशन लाइन होती है, और तीर के एरो हेड की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो ये डायमेंशन के तत्व होते हैं। अब देखिए, अब जो डायमेंशन लाइन होती है वो कंटिन्यूस थिन लाइन होती है जिसकी मोटाई zero point two M M होती है, समझे, यानी डायमेंशन लाइन बी प्रकार की होती है। अब उसके बाद देखते हैं कि जो चेन लाइन क्या होती है। चेन का मतलब क्या होता है, श्रृंखला। जब हम डायमेंशन को एक चेन में देते हैं, एक श्रृंखला में देते हैं, ठीक है, तो जैसे हमने इ-, इस ये जो हमारी लंबाई है इसकी डायमेंशन हमने ये, ये दे दी। अब उसी क्रम में, यानी इसी लंबाई में, इसी क्रम में, इसी सीरीज में, यानी इसी श्रृंखला में हमने दूसरी साइज़ की डायमेंशन दे दी, ठीक है, तीसरी साइज़ की डायमेंशन दे दी, चौथे साइज़ की और पाँचवें साइज़ की और छठवें साइज़ की। अगर जब हम एक ही सीरीज में डायमेंशन देते चले जाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, चेन डायमेंशन हम कहते हैं, ठीक है। अब डायमेंशन देने का तरीका हम जानते हैं, दो ही सिस्टम होते हैं, या तो हमें या तो हम डायमेंशन किसमें देते हैं, एलाइन सिस्टम में देते हैं। किसमें देते हैं, एलाइन सिस्टम में, संरेखी पद्धति में। और संरेखी पद्धति मैंने आपको पिछली वीडियो में पढ़ाया था, संरेखी पद्धति क्या होती है, इसमें डायमेंशन लाइन के ऊपर बीचों बीच में, डायमेंशन लाइन के ऊपर बीचों बीच में सीधा अंक लिखते हैं, ये एलाइन सिस्टम होता है, ठीक है। और जो यूनिडायरेक्शनल सिस्टम या एक दिशीय पद्धति क्या होती है, एक दिशीय पद्धति का मतलब होता है जब हम लाइन को बीच में से तोड़ के और क्या लिखते हैं, हम डायमेंशन उसकी लिखते हैं, वो कौन सी होती है, यूनिडायरेक्शनल सिस्टम होता है। इस डायरेक्शन, इस सिस्टम का उपयोग बड़ी साइज़ की drawing में करते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम ज़्यादातर उपयोग एलाइन सिस्टम सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो देखिए, यानी ये कौन सा सिस्टम होगा आपका, ये जो पद्धति कौन सी है आपकी, यानी श्रृंखला विमांकन होता है, चेन डायमेंशन होता है। यानी टेन चेन डायमेंशन में क्या है, एक श्रृंखला के रूप में हम डायमेंशन देते हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं, देखिए नेक्स्ट है आपके दूसरे नंबर पर दे रखी है आपकी कौन सी, समानांतर पद्धति, यानी समानांतर डायमेंशन, पैरेलल डायमेंशन सिस्टम, यानी पैरेलल डायमेंशन सिस्टम को हिंदी में कहते हैं समानांतर पद्धति। इस प्रकार की पद्धति में ऑब्जेक्ट की विमाएँ एक उद्गम बिंदु या सामान्य बिंदु से शुरू करके समानांतर में दर्शाई जाती हैं। अब इसमें जो विमाएँ हम दर्शाते हैं यानी पैरेलल रेखाओं के, यानी समांतर रेखाओं के माध्यम से हम इसमें डायमेंशनों को दर्शाते हैं। तो देखिए कैसे दर्शाते हैं। तो ये जो आपकी दूसरे प्रकार की है, ठीक है। अब इसमें हम चलते हैं, देखिए यानी समानांतर सिस्टम, कौन सा सिस्टम, पैरेलल डायमेंशन। अब पैरेलल डायमेंशन क्या होता है, देखिए पैरेलल डायमेंशन ये दूसरे प्रकार है, ठीक है। अब पैरेलल डायमेंशन में क्या होता है, जैसे इसकी साइज़ देनी है तो हमें क्या कि ये डायमेंशन हमने दर्शा दी। अब जब हम दूसरी इसकी लंबाई को हम देना चाहते हैं तो उसको हम इसके समांतर लाइन लेंगे। कैसे लेंगे, इसके हम समांतर लाइन लेंगे यानी पैरेलल देंगे। अब इसमें सभी जो डायमेंशन दिए जा रही हैं यानी प्रत्येक साइज़ की जो लंबाई है वो कैसे दी जा रही है, समांतर दी जा रही है, समांतर लाइनों के रूप में दी जा रही है। यानी जो लाइनें कैसी हैं, समांतर, इनकी जो बीच की दूरी कैसी है, समान है, ये समांतर लाइन है। तो जब हम डायमेंशनों को कैसे देते हैं, समांतर लाइन से देते हैं। कैसे देते हैं, समांतर लाइन के रूप में देते हैं। तो वो समानांतर क्या कहलाता है, डायमेंशन कहलाता है, यानी पैरेलल डायमेंशन सिस्टम कहलाता है, ठीक है। तो ये दूसरा कौन सा था आपका पैरेलल डायमेंशन। जब हम डायमेंशन को कैसे देते हैं, समांतर रेखाओं के माध्यम से, तो उसे हम कहते हैं क्या, क्या कहते हैं उसे, समानांतर डायमेंशन सिस्टम कहते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं, देखिए आगे है आपका तीसरा नंबर का, तीसरा जो है प्रगतिशील, यानी प्रगतिशील को इंग्लिश में कहते हैं प्रोग्रेसिव, और सुपर इम्पोज्ड रनिंग विमांकन पद्धति। जब हम क्या करते हैं, विमांकन को रनिंग में देते हैं, एक सीधी रेखा में देते जाते हैं रनिंग में, यानी बढ़ते हुए क्रम में देते जाते हैं, उसे हम कहते हैं प्रगतिशील, यानी प्रोग्रेसिव डायमेंशन सिस्टम कहते हैं। प्रोग्रेसिव डायमेंशन सिस्टम होता क्या है, देखिए ये क्या होता है, देखिए इस प्रकार की पद्धति का उपयोग, यानी इस प्रकार की पद्धति का उपयोग वहाँ किया जाता है जहाँ जगह की सीमाएँ हों, यानी जगह बहुत कम हो, जगह कैसी हो, लिमिटेशन में हो, एवं बीमार पड़ने में परेशानी नहीं आती हो, और बीमार पड़ने में क्या नहीं आती है, परेशानी नहीं आती है, ठीक है। इस इसका उपयोग वहाँ पर हम करते हैं। तो कहाँ करते हैं इसका उपयोग, जहाँ पर जगह की क्या हो, लिमिटेशन हो, यानी जगह की कमी हो, ठीक है, और बीमार पड़ने में परेशानी नहीं हो, ऐसी जगह पर इसका उपयोग करते हैं, ठीक है। इसका यह एक उद्गम बिंदु से प्रारंभ होकर प्रगति के रूप में, यानी तीर के निशान एक ही दिशा में लगातार दर्शाई जाती है, यानी जो तीर के निशान जिधर चल रहा है उसी दिशा में हम क्या करते हैं, डायमेंशन देते चले जाते हैं। तो ये होता क्या है, देखिए, यानी प्रोग्रेसिव डायमेंशन सिस्टम क्या होता है, प्रोग्रेसिव डायमेंशन सिस्टम क्या है, देखिए हमने ये पॉइंट ले लिया, ये उद्गम बिंदु ले लिया। अब उद्गम बिंदु से यानी इसकी जो डायमेंशन दी हमने, इस साइज़ की, यानी इसकी नाप दी हमने, तो कैसे दी, एक तीर के निशान है। अब तीर के निशान इधर कैसे जा रहा है आपके इधर, यानी किधर की साइड जा रहा है, लेफ्ट जा रहा है, राइट जा रहा है, तो उसी की दिशा में उसको डायमेंशन हम देते हैं। तो ये राइट साइड में जा रहा है, तो तीर के निशान किधर जा रहा है, राइट साइड में, तो राइट साइड में ही हम तीर के निशानों को देते हुए हम डायमेंशन देते चले जाते हैं। तो ये यानी इधर आगे तीर के निशान में फिर हमने दोबारा इसकी जो डायमेंशन दी वो तीर के निशान के अनुसार देते चले गए। तो ये जो Dimensioning होती है, ये जो डायमेंशन सिस्टम होता है उसे हम कहते हैं प्रोग्रेसिव Dimensioning, यानी आगे बढ़ते हुए क्रम में हम क्या करते हैं, डायमेंशन देते हैं, तो उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रोग्रेसिव डायमेंशन सिस्टम कहते हैं या super impose running dimension system कहते हैं। इन दोनों, इस दोनों नाम एक ही हैं, ठीक है। तो, तो कहने का मतलब क्या है इसमें देखिए, ये यानी हम यहाँ से शुरू हुए और हमने इसकी जो साइज़ की डायमेंशन दे दी, ठीक है, तीर के निशान राइट साइड में जा रहा है। फिर इसकी जो हम डायमेंशन देंगे तीस एम एम, तो कैसे देंगे, ये इधर राइट साइड में ही, ठीक है, इधर राइट साइड में हम देते चले जाएंगे और पूरी डायमेंशन हम दे दें। इसे हम कहते हैं प्रोग्रेसिव डायमेंशन। इसका उपयोग कहाँ करते हैं, जहाँ पर डायमेंशन यानी जगह की कमी हो और हमें डायमेंशन को पढ़ने में परेशानी नहीं हो, उस जगह हम इसका उपयोग करते हैं। आगे चलते हैं, कॉम्बिनेशन डायमेंशन यानी कॉमन कंबाइंड डायमेंशन क्या होता है, संयुक्त विमांकन क्या होता है, जब हम दो डायमेंशन तरीके को एक साथ काम में ले लें, जैसे एक पैरेलल भी ले लें उसमें हम, और पैरेलल के अलावा हम चैन डायमेंशन दोनों सिस्टम यानी पैरेलल, पैरेलल डायमेंशन को भी यूज़ कर लें उसी में, यानी एक ही चित्र में पैरेलल और, और चैन डायमेंशन दोनों सिस्टम को यूज़ कर लें, कोई भी दो सिस्टम यूज़ कर लें, कोई भी दो भी पद्धति दो भी तरीके यूज़ कर लें, उसे हम कहते हैं संयुक्त। यानी कोई भी एक ही चित्र में कोई भी दो तरीके यूज़ करना क्या कहलाता है, आपका संयुक्त विमांकन कहलाता है। आप संयुक्त विमांकन देखिए, यहाँ पर देखिए ये आपकी जो डायमेंशन है ये, ठीक है, ये आपकी एक तरह से देखिए यहाँ पर ये हम यहाँ पर दर्शा रहे हैं इसको, ये पैरेलल डायमेंशन हो गया। कैसे हो गया ये पैरेलल डायमेंशन हो गया, कैसे हो गया ये देखिए, ये पैरेलल डायमेंशन है, ये भी पैरेलल डायमेंशन है, यानी, यानी जब समांतर ये कैसी है, ये, ये पैरेलल है, ठीक है, ये भी पैरेलल डायमेंशन है, ये भी पैरेलल, जब समांतर रेखाओं से डायमेंशन यानी पैरेलल डायमेंशन दिया जा रहा है। दूसरा इसमें ये जो डायमेंशन ये दो दे रखा है आपको, ये दे रखा है आपको चैन डायमेंशन, कौन सा दे रखा है, चैन। तो इसमें हम, हमने दो टाइप यानी दो तरीके को यूज़ कर रखा है। जब हम डायमेंशन में कितने यूज़ करते हैं, दो तरीकों को यूज़ करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, कंबाइंड डायमेंशन कहते हैं, यानी संयुक्त विमांकन कहते हैं। तो इसमें पैरेलल, पैरेलल डायमेंशन सिस्टम और चैन डायमेंशन सिस्टम दोनों को यूज किया जा रहा है, ठीक है। और प्रणाली कौन से हम ज़्यादातर हम प्रणाली कौन सी यूज़ करते हैं, एलाइन सिस्टम यूज़ की जा रही है, ठीक है। डायमेंशन लाइन के ऊपर बीच बीच में नाप लिखी जा रही है, उसे हम क्या कहते हैं, एलाइन सिस्टम है। लेकिन प्रकार कौन कौन से हैं इसमें, एक तो आपका पैरेलल डायमेंशन का प्रकार है और एक चैन डायमेंशन, दोनों ही इसमें प्रकार दिए हुए हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, संयुक्त विमांकन कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं Dimensioning बाई कोऑर्डिनेट, यानी जब हम अक्षों के रूप में एक्स वाई के रूप में, एक्स अक्ष और वाई अक्ष के रूप में हम क्या करते हैं, डायमेंशन देते हैं, तो उसे हम कोऑर्डिनेट कहते हैं। अब कोऑर्डिनेट के रूप में कैसे डायमेंशन देते हैं कि एक्स अक्ष पे उसकी लंबाई किधर है और वाई अक्ष पे कितनी दूरी पर है। एक्स अक्ष और वाई अक्ष हम दोनों को नापते हैं, तो ये जो यहाँ पर इधर है ये एक्स अक्ष को बताएगा और ये इधर जो वर्टिकल लाइन है वो कौन सी बताएगी आपको, वाई अक्ष को। यानी हॉरिजेंटल जो लाइन है तो होती है हॉरिजेंटल वो क्या होती है, एक्स अक्ष होती है, और जो वर्टिकल लाइन होती है वो कौन सी होती है आपकी, वाई अक्ष होती है। तो हमने देखिए चित्र में देखते हैं, चित्र में ये, ये दिखा रहा है कि आप वाई अक्ष को और ये क्या दिखा रहा है, एक्स अक्ष को। अब हमें ए वन की डायमेंशन देनी है, क्या देनी, ए वन जो होल है इसकी डायमेंशन कैसे देते हैं, तो ये एक्स अक्ष पे कितना है, एक्स अक्ष पे कितना है, ये पैंतीस एम एम है, कितना है ये पैंतीस एम एम की दूरी पर है। और ये वाई अक्ष पे कितना दूरी पर, और वाई अक्ष की जो इसकी दूरी है वाई अक्ष पर जो कितनी दूरी है इसकी, सौ एम एम है, ठीक है।
और फाई इसका कितना दे रखा है, फाई यानी इसका जो व्यास है वो कितना दे रखा है, पंद्रह दे रखा है। तो यानी कैसे जब हम अक्षों के रूप में एक्स और वाई अक्ष के रूप में हम जब डायमेंशन देते हैं तो उसे हम कहते हैं निर्देशांक द्वारा डायमेंशनिंग, यानी डायमेंशन बाय कोऑर्डिनेट कह सकते हैं। अब जैसे ए टू की देनी है तो ए टू यानी एक्स अक्ष पर कितनी दूर है यहाँ पर हम देख लेंगे। उसके बाद एक्स अक्ष पर पचास पचास है और वाई अक्ष पर कितना है ये चालीस, और इसका फाई यानी व्यास कितना है इसका पंद्रह। तो इसी प्रकार ए ए थ्री ए थ्री की जो एक्स अक्ष पर मान नब्बे हो जाएगा और इसका वाई अक्ष पे जो मान हो जाएगा वो बीस हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो फाई होगा वो कितना है पच्चीस है। तो इस प्रकार हम जब एक्स अक्ष और वाई अक्ष के रूप में जब हम डायमेंशन देते हैं, यानी एक्स अक्ष और वाई अक्ष के रूप में जब हम डायमेंशन देते हैं तो उसे हम निर्देशांक द्वारा डायमेंशनिंग कहते हैं, ठीक है। तो हमने डायमेंशन के जो प्रकार है वो पढ़ चुके हैं। डायमेंशन के कौन कौन से प्रकार है, तो सबसे पहले हमने पढ़ा चेन डायमेंशन। चेन डायमेंशन क्या होता है, ठीक है, श्रृंखला वाला। उसके बाद हमने पैरेलल डायमेंशन पढ़ा, ठीक है। पैरेलल डायमेंशन के बाद हमने सुपर इम्पोज्ड या प्रोग्रेसिव डायमेंशन पढ़ा। उसके बाद हमने कंबाइंड, उसके बाद निर्देशांक द्वारा डायमेंशन हम पढ़ चुके हैं। तो ये डायमेंशन के क्या होते हैं, टाइप्स होते हैं। अब कुछ तत्व होते हैं, यानी कुछ हमें वस्तुओं के तत्व होते हैं, जैसे व्यास है, त्रिज्या है, और उसके जैसे काउंटर संक है, काउंटर बोर है, इनकी हम डायमेंशन कैसे देते हैं, टेपर भावों की डायमेंशन कैसे देते हैं, तो उसको हम आगे देखिए, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देख रहा दे रखा है हमको कि हमें कुछ महत्वपूर्ण आकृतियों के विमांकन की पद्धतियाँ, method of dimension of some important feature, कुछ इंपॉर्टेंट फीचर होते हैं, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण आकृतियों के विमांकन की जो पद्धतियाँ हैं वो कौन कौन सी होती है, कौन कौन सी विधियाँ हैं, यानी विमांकन की कौन कौन सी विधियाँ हम काम में लेंगे। तो देखिए डायम जैसे हम व्यास के लिए कौन सी क्या क्या यूज लेते हैं, ठीक है, और त्रिज्या के लिए हम क्या यूज लेते हैं, टेपर भावों के लिए हम कैसे डायमेंशन देते हैं, तो हम उनको पढ़ते हैं। देखिए आगे चलते हैं इसी क्रम में। अब सबसे पहले है देखिए यानी व्यास, क्या दे रखा है हमको, व्यास। व्यास को इंग्लिश में क्या कहते हैं हम, डायामीटर कहते हैं। क्या कहते हैं, डायामीटर कहते हैं, ठीक है। प्राय drawing में व्यास की डायमेंशन विमांकन रेखा के अंदर या वृत्त के अंदर इस प्रकार लिखनी चाहिए कि पूर्णतः स्पष्ट पढ़ी जा सके। यानी जब भी व्यास की हम डायमेंशन देते हैं, जब भी हम क्या करते हैं, व्यास की डायमेंशन देते हैं, तो वह विमांकन रेखा होती है ना, उसके अंदर, विमांकन रेखा के अंदर या वृत्त के बाहर, वृत्त के बाहर इस प्रकार लिखनी चाहिए। वो कैसी होनी चाहिए, स्पष्ट पढ़ी जानी चाहिए, केवल स्पष्ट दिखनी चाहिए। तथा डायमीटर हमेशा फाई चिन्ह द्वारा प्रदर्शित करना चाहिए। जो डायमीटर होता है वो हमेशा किसके द्वारा चिन्ह की, किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है, फाई चिन्ह के द्वारा व्यक्त किया जाता है। वृत्त की विमा को ऑब्जेक्ट की drawing से बाहर दिखाने के लिए, जब हम वृत्त की विमा को जब हम वस्तु वस्तु से क्या दिखाएं, बाहर दिखाने के लिए हम क्या पैंतालीस डिग्री के कोण पर बाहर निकालकर क्षैतिज रेखा बनाई जाती है, यानी लीडर लाइन का उपयोग किया जाता है। कौन सी लाइन का उपयोग किया जाता है, लीडर लाइन, ठीक है। तथा क्षैतिज रेखा पर विमा लिखी जाती है। तो हमें जब भी व्यास की डायमेंशन देनी है तो उसके लिए हम लीडर लाइन का प्रयोग करते हैं। लीडर लाइन जो होती है, नेत्र रेखा होती है, वो पैंतालीस डिग्री के कोण पर खींची जाती है और जो कि कहाँ से वृत्त के बाहर निकाल कर हम उसको खींचते हैं, ठीक है। और एक यानी जो लीडर लाइन है, आप देखिए क्या होता है, ये लीडर लाइन दे रखी है, ये लीडर लाइन, ठीक है। अब ये जो लीडर लाइन है, ये लीडर लाइन ये इधर से यानी वृत्त से यानी हमने ये वृत्त का जो व्यास है ये, ठीक है, इससे बाहर निकाल के यहाँ पे हमने इसको पैंतालीस डिग्री पे खींचा। कितने डिग्री पे खींचा खींचा है हमने इसको? ये जो कोण है ये कितने का हुआ, पैंतालीस डिग्री का कोण होता है। इसमें कितने का होता है ये, पैंतालीस डिग्री कोण होता है। पैंतालीस डिग्री पर कुछ लंबाई पे खींचकर उसके बाद हम इसको क्या करते हैं, क्षैतिज कर देते हैं। क्या करते हैं, क्षैतिज कर देते हैं और उसको ऊपर यानी व्यास का चिन्ह फाई लिख देते हैं और उसका कितना व्यास है उन दोनों हम मापों को यहाँ पे लिख देते हैं। इसी प्रकार आप देखिए इसमें ये देख, ये पैंतालीस डिग्री पर इधर और इसको फिर क्षैतिज कर दिया गया है और इस पर हमने क्षैतिज भाग पर हम क्या लिख देते हैं, इसकी व्यास लिख देते हैं, व्यास का चिन्ह और उसका मान लिख देते हैं। ऐसे यहाँ दिया हुआ है। तो यानी जो व्यास का विमांकन है हम कैसे देते हैं, एक लीडर लाइन का उपयोग करते हैं जो कि पैंतालीस डिग्री पर होती है और उसके बाद उसको सीधा करते हैं आगे और उस पर क्या लिख देते हैं, हम उसकी माप लिख देते हैं। ये क्या होता है, व्यास का विमांकन होता है। इस तरीके से हम व्यास का विमांकन देते हैं। ज़्यादातर व्यास का विमांकन यानी वृत्त के बाहर ही दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये पढ़ने में आसान होता है। जब भी व्यास का विमांकन दें तो वृत्त से बाहर ही दें और जैसे पढ़ने में क्या हो जाती है, उसकी आसानी हो जाती है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। आगे क्या है देखिए, आगे हम चलते हैं। आगे है देखिए अर्धव्यास या त्रिज्या। अर्धव्यास या त्रिज्या, आगे क्या है, अर्धव्यास यानी रेडियस, यानी व्यास का अगर हम क्या कर दें, फाई का अगर हम आधा आधा कर दें तो उसे हम क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं। व्यास का जो आधा होता है वो क्या होती है, रेडियस होती है या त्रिज्या होती है। तो देखिए किसी अर्धवृत्ताकार आकृति, कोई भी अगर अर्धवृत्ताकार आकृति आकृति के अर्धव्यास की डायमेंशन लाइन चाप के केंद्र के पास लिखनी चाहिए। यानी जो उसका अर्धव्यास को जो चाप होना है उसके केंद्र के पास लिखते हैं। जैसे अर्धव्यास है तो इसका जो चाप का ये केंद्र है और इसके हम पास इसकी क्या लिखते हैं, डायमेंशन लिखते हैं। तो देखिए कैसे लिखेंगे, जहाँ इसका केंद्र हो उससे लाइन खींचकर एक क्षैतिज रेखा अंकित करनी चाहिए और अर्धव्यास की माप लिखने से पहले आर लिखना चाहिए। तो हम अर्धव्यास के लिए क्या यूज़ करते हैं, आर चिन्ह का यूज़ करते हैं। यानी त्रिज्या के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, आर चिन्ह का यूज, और यानी व्यास के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, फाई चिन्ह का यूज हम इसमें करते हैं। तो व्यास के लिए हम फाई और त्रिज्या के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, आर। तो देखिए कैसे देते हैं इसकी डायमेंशन। जब भी अर्धव्यास की हमें डायमेंशन देनी हो, जहाँ भी इसका केंद्र होता है, जैसे ये केंद्र है, ये ये इसका ये जो व्यास है, ये त्रिज्या यानी जो चाप दे रखा है, ये जो चाप है, ठीक है, या अर्धव्यास है यानी इसकी, तो यहाँ से इसका जो केंद्र जा रहा है, इस केंद्र से इसकी डायमेंशन देते हैं। यानी केंद्र से हम लीडर लाइन बनाएंगे और लीडर लाइन को सीधा करके ऊपर क्षैतिज रेखा बनाकर उस पर हम क्या लिख देंगे, आर लिख देंगे और उसकी माप लिख देंगे, उसकी कितनी माप है। इस तरीके से क्या अर्धव्यास का डायमेंशन दी जाती है। तो देखिए यहाँ पर ये केंद्र भी दी जा रही है, यहाँ पर भी इसका केंद्र ये है, इसका केंद्र ये है, इसका केंद्र ये होता है। और केंद्र से हम एक क्या लीडर लाइन निकाल करके उस पर तीन का निशान लगा करके और उसको क्षैतिज रेखा आगे बढ़ाते हुए क्षैतिज रेखा में, ठीक है, और वहाँ पर क्या लिख देते हैं आर और उसका मान लिख देते हैं। इस प्रकार क्या किया जाता है, अर्धव्यास की विमांकन दी जाती है। आगे चलते हैं, अर्धव्यास पढ़ लिया। अर्धव्यास के बाद देखिए क्या आता है, होल की साइज देते हैं। यानी अब जब हमें होल का माप देनी है, किसकी देनी है, होल की, यानी छिद्र की माप देनी है, तो उसको हम कैसे देते हैं। तो कोई भी हमने वस्तु हमने होल बनाया तो उसकी माप कैसे देते हैं उसके लिए देखिए, छिद्र की डायमेंशन, छिद्र की डायमेंशन पिच सर्किल के आधार पर, यानी पिच सर्किल होता है। अब कोई छिद्र होता है उसका क्या होता है, एक पिच का सर्किल होता है, ठीक है, पिच सर्किल होता है के आधार पर या केंद्रों के मध्य की दूरी द्वारा दर्शाई जाती है। तो छिद्र की जो माप होती है वो या तो पिच सर्किल के के आधार पर, ठीक है, या केंद्रों के मध्य दूरी, यानी उनके केंद्रों के मध्य दूरी कितनी है उसके आधार पर दर्शाई जाती है, ठीक है। छिद्र की गहराई डायमेंशन के साथ साथ डीप लिख करके दी जाती है, यानी छिद्र कितना गहरा है, ठीक है। अब गहराई के लिए हम क्या कर यूज़ करेंगे, डीप, डीप लिखेंगे और उसका नाम लिख, उसका माप लिख देंगे कितना ये डीप है, तथा साथ ही वस्तु में कितने छिद्र हैं उनकी संख्या भी लिख देनी चाहिए, और साथ में कितने छिद्र हैं उनकी संख्या भी हम उसमें लिख देते हैं। तो देखिए छिद्र की माप कैसे करते हैं, छिद्र की माप के लिए हम क्या करते हैं, केंद्रों के मध्य दूरी द्वारा दर्शाई जाती है, तथा गहराई के लिए हम क्या करते हैं, डीप लिख देते हैं, और तथा अगर छिद्रों की संख्या जितनी है उनको हम उनके साथ लिख देते हैं। तो देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले देखिए ये चित्र दिया हुआ है, देखिए ये क्या, ये, ये एक वृत्त नहीं है ना कि ये क्या एक होल है, ये क्या एक होल है, यानी छिद्र दिया हुआ है इस प्लेट के अंदर क्या एक होल है। अब होल में, होल का कहने का मतलब ये होल कितने का है, ये होल जो है ये फाइव व्यास का, फाइव यानी व्यास दे रखा है, फाइव कितना है इसका पंद्रह, यानी इसका जो व्यास होगा यानी जो इसका क्या है व्यास है वो कितना है पंद्रह है, और डीप यानी गहरा कितना है, ये जो गहरा कितना है बीस एम एम है, कितना दे रखा है बीस एम एम दे रखा है, ठीक है। उसी प्रकार अगर हम देखते हैं आगे, ये छोटा देखिए, ये छोटा ये एक होल है, ठीक है। अब इस होल में फाइव टेन यानी फाइव इनका इसका जो व्यास कितना है दस है, और एच, ठीक है, एच का मतलब देखिए एच, ठीक है, एच दिया हुआ है, एच का मतलब है होल, क्या है ये होल, होल, ठीक है। अब होल में अगर इसमें हम क्या दे रखे हैं हाइट, हाइट तो नहीं होती, इसमें क्या होती है गहराई होती है, क्या होती है गहराई कितनी दे रखी है इसकी ग्यारह, कितनी दे रखी है ग्यारह दे रखी है, ठीक है। अब आगे अगर नेक्स्ट इसमें हम क्या देखते हैं, नेक्स्ट इसमें देखिए आप चित्र में देखते हैं कि ये देखिए ये इस प्रकार के ये चार होल हैं, कितने होल हैं ये चार होल हैं, सेम साइज के जब चार होल होते हैं तो सेम साइज के होलों को हम अलग अलग इनकी नाप नहीं देते, केवल हम एक ही जगह नाप देते हैं, एक ही होल पर नाप देते हैं। क्या देते हैं हम एक ही होल पर क्या देते हैं उसकी नाप देते हैं। तो एक ही होल पर कैसे नाप देते हैं उसकी, तो देखिए हमने इस होल पर नाप दी और इसके लिए हमने क्या किया, लीडर लाइन का यूज़ किया। किसका यूज़ किया, लीडर लाइन का यूज़ किया। ये लीडर लाइन है और लीडर लाइन कितने पर होती है, पैंतालीस डिग्री पर होती है। अब इसको लीडर लाइन को यूज़ किया, लीडर लाइन ये यहाँ पर, ठीक है। अब कितने होल हैं, यानी एक दो तीन चार होल लिख, चार लिख दिया, होल, होल लिख दिया, ठीक है। और उसका क्या लिख देते हैं फिर उसके आगे व्यास लिख देते हैं, यानी इन होलों का व्यास कितना है। तो इस प्रकार जब समा यानी जब समान साइज के जब होल होते हैं तो उनकी नाप एक जगह लिख देते हैं कि कितने होल हैं और उनकी फिर हम वहाँ पे व्यास लिख देते हैं। अब इसके बाद जो ये देखिए बड़ा होल है, ये बड़ा होल कितने का, फाइव बीस का है, तो इसका जो व्यास है बीस है और इसकी गहराई कितनी है पैंतीस है। तो यानी छिद्र का जो हम डायमेंशन देते हैं वो इस तरीके से देते हैं। आगे चलते हैं, चैम्फर या अंडरकट। अब चैम्फर क्या होता है और अंडरकट क्या होता है, यानी चैम्फर का मतलब होता है कोई भी जो आकृति है उस पर हम क्या करते हैं, एक 45 डिग्री पर एक तिरछा काट दें, तिरछा एक कट देते हैं, तिरछा क्या कर देते हैं, एक कट देते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, चैम्फर कहते हैं, ठीक है। और अंडर कट का मतलब होता है यानी एक गहराई में कट देना, यानी किसी भी वस्तु के जो गहराई में क्या कर देना, एक कट देना, उसे कहते हैं अंडर कट, यानी नीचे की तरफ एक कट देना। तो उसको हम कैसे देते हैं, देखिए ये जो चैम्फर है, क्या दिया हुआ है, ये चैम्फर और ये टू इंटू पैंतालीस डिग्री, यहाँ पे यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ओनली पैंतालीस डिग्री, यानी कितनी डिग्री पर दिया हुआ है चैम्फर, पैंतालीस डिग्री पे, यानी दोनों साइड में हम क्या करते हैं, चैम्फरिंग कर रहे हैं, यानी जो तिरछे में हम क्या करते हैं, काट देते हैं, उसे हम कहते हैं चैम्फरिंग कहते हैं। अब यहाँ तो चैम्फरिंग यानी टू इंटू पैंतालीस डिग्री पर, और टू का मतलब क्या है, ये टू का मतलब क्या है, यहाँ पर टू का मतलब इसकी जो ये है यहाँ पे, ठीक है। अब टू यानी इसकी जो चौड़ाई है वो टू एम एम है, कितनी है, टू एम एम है, और इंटू पैंतालीस डिग्री कितने पर है, ये पैंतालीस डिग्री पर है, कितने पर है, पैंतालीस डिग्री पर है, ठीक है। तो चैम्बर कितने पर दिया जाता है, पैंतालीस डिग्री पे। अब इसकी जो ये क्या है, चौड़ाई दर्शाता है कि कितनी इसकी चौड़ाई है, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये अंडर कट, यानी अंडर कट के लिए हम अंडर कट के लिए क्या यूज़ करते हैं, अंडर कट के लिए क्या यूज़ करते हैं हम, यू और सी अंडर कट यूज़ करते हैं। इसके लिए जो सिंबल होता है अंडर कट के लिए वो you see symbol होता है। अब चार तो इसकी क्या है, लंबाई है, और इसकी दो क्या है, चौड़ाई है। तो लंबाई तो क्या होगी इसकी चार, और चौड़ाई कितनी होगी इसकी दो। तो इसमें लंबाई और चौड़ाई, क्योंकि हमेशा जो अंडर कट है वो लंबाई और चौड़ाई में दिया जाता है, तो लंबाई कितनी है इसकी, लंबाई कितनी है, चार है, और चौड़ाई कितनी दो है। तो इसके लिए हम कैसे डायमेंशन यूज़ करेंगे, अंडर कट लिखेंगे, उसके बाद उसकी लंबाई लिखेंगे, इंटू उसकी क्या लिखेंगे, चौड़ाई लिखेंगे। इस प्रकार अंडर कट की हम डायमेंशनिंग देते हैं। आगे चलते हैं, आगे है कोण एवं कोणीय, एंगल एवं एंगुलर। या तो एक कोण की डायमेंशन कैसे देते हैं और जब बहुत सारे कोण होते हैं उनके कैसे डायमेंशन देते हैं। देखिए अब देखिए ये जो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये पहले सबसे पहले होल की डायमेंशन दे रखी है। होल की डायमेंशन कैसे देते हैं कि कितने होल हैं, समान साइज के पाँच होल हैं, हमने पाँच होलों के लिख दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ लिख दिया उसका क्या लिख दिया, व्यास लिख दिया फाइव टेन, यानी फाइव व्यास उनका कितना है, दस है। तो ये तो होल की डायमेंशन इसमें दे दी, लेकिन अब इसके कोण की डायमेंशन, अब ये पूरा जो कोण के डायमेंशन को हम कैसे देते हैं, जब पूरा कोण कितना का है, इतने का साठ डिग्री का, तो यानी पूरे पर हम क्या करेंगे, ये कंटिन्यूस थिन लाइन खींचेंगे और दोनों साइड तीर निशान लगाएंगे और साठ डिग्री हम इस प्रकार लिखते हैं, कितने कोण है उसको हम लिख देते हैं बीचों बीच में और ऊपर लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, बीचों बीच में और ऊपर एलाइन सिस्टम में हम इसको लिख देते हैं, ठीक है। अब जब बहुत सारे कोण हैं तो कई सारे कोण हैं, तीन चार कोण हैं, देखिए तो कैसे लिखेंगे, कोणों का नंबर लिख देते हैं कितने कोण हैं और कितनी डिग्री के कोण हैं उनको हम यहाँ पे लिख देते हैं और कितने बीच में रह गए हैं वो, ठीक है। तो देखिए अब ये जो यहाँ से यहाँ तक जो कोण है वो कितने का, चालीस डिग्री का है, लेकिन इसको दस दस डिग्री के चार भागों में बांटा गया है। अब चार हैं तो चार लिख दिया, उनके नंबर कितने, चार इंटू दस डिग्री, तो टोटल कितना हो गया, चालीस डिग्री हमने उसको कोष्टक में लिख दिया और पूरा उसको हमने डायमेंशन लाइन से क्या कर दिया, दर्शा दिया। तो इस प्रकार कोण और एंगुलर यानी कोणीय भागों की डायमेंशन हम इस प्रकार देते हैं।
तो देखिए आगे देखते हैं छठवें नंबर पर क्या है, इक्विडिस्टेंट। जब समान दूरी के लिए, जब समान दूरी पर होल होते हैं तो उसके लिए हम कैसे डायमेंशन देते हैं, तो समान दूरी के लिए कैसे देते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं हम कि ये जो होल है, यहाँ पर ये जो होल है, ठीक है, अठारह इंटू फाइव आर है, क्या है, अठारह इंटू फाइव आर है। तो इसका मतलब क्या दे रखा है कि इसमें अठारह होल हैं, होल्स की संख्या कितनी है, अठारह, कितने हैं, अठारह होल्स हैं। और व्यास कितना रहेगा इस प्लेट का, इस प्लेट में जो होल का जो व्यास है वो कितना रहेगा, बारह, यानी फाइव मतलब बारह रहेगा। अब देखते हैं कि यानी जो ये, अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जब इसकी समान दूरी पर ये डायमेंशन दे रखी है, समान दूरी पर है, ठीक है, अठारह इंटू पाँच बराबर नब्बे एम एम, कितनी दूरी रहेगी इनकी, नब्बे दूरी, यानी एम एम दूरी है, ठीक है। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, अठारह होल्स बनाने हैं, किसमें बनाने हैं, इसमें अठारह होल्स बनाने हैं। तो जब समान दूरी पर हैं, क्या है, समान दूरी पर, और हम एक एक जगह ही लिख देते हैं उनकी कितनी दूरी ही दे रखी है, और उनको हम समान, अब कितनी दे रखी है इसकी, यहाँ से कितनी दूरी की है, पंद्रह एम एम, कितनी दे रखी है इसकी, यहाँ से पंद्रह एम एम दूरी दे रखी है, ठीक है। अब अठारह इसमें होल्स बनाएंगे हम, क्या बनाएंगे इसमें, अठारह होल्स बनाएंगे। तो हम इसको डायमेंशन कैसे देते हैं, तो डायमेंशन देने के लिए जब हम लंबी साइज़ की डायमेंशन देनी है तो उसके लिए हम जानते हैं, देखिए ये अब ये लंबी साइज़ की डायमेंशन दे रहे हैं हम, यहाँ पर क्या दे रहे हैं ये तो ठीक है। अब लंबी साइज़ की डायमेंशन उसके लिए हम क्या करते हैं, अब लंबी साइज़ को जब छोटा करके दर्शाते हैं तो उसके लिए हम कौन सी लाइन का उपयोग करते हैं, यानी लॉन्ग ब्रेक लाइन का यूज़ करते हैं। तो इसमें हमने लॉन्ग ब्रेक लाइन यूज़ की है, क्या यूज़ की है हमने, लॉन्ग ब्रेक लाइन यूज़ की है। अब लॉन्ग ब्रेक लाइन यूज़ की है और उसके बाद हमने क्या कर दिया, कितने होल हैं इसमें, अठारह होल हैं, कितने होल हैं, अठारह होल, अठारह होल, प्रत्येक का व्यास कितना है, फाइव आर है, ठीक है। अब तो प्रत्येक की दूरी कितनी है, पंद्रह एम। हमने एक जगह यहाँ दर्शा दी कि ये पंद्रह एम एम है। उसके बाद अन्य की हम पंद्रह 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 एम एम इस प्रकार नहीं दर्शाएंगे, उनको हम एक जगह ही दर्शा देते हैं और उसको टोटल लिख देते हैं। तो कैसे दर्शाएंगे, पूरी लंबाई को दर्शाएंगे, पूरी लंबाई कितनी है, उसके ऊपर कितने होल हैं ये, पंद्रह अठारह, यानी अठारह होल हैं, होल कितने हैं, अठारह, और दूरी कितने पर है, पंद्रह एम की दूरी पर है। तो टोटल दूरी हमें कितनी चाहिएगी, दो सौ सत्तर एम एम दूरी हमें इसके लिए चाहिएगी। तो इसकी जो, इसकी जो डायमेंशन है, देखिए सॉरी देखिए, तो इसकी हम जो डायमेंशन है वो किस प्रकार देंगे, तो इसकी डायमेंशन किस प्रकार देंगे, देखिए अब यहाँ पर ये होल कितने हैं, अठारह होल हैं, होल कितने हैं, अठारह, और कितनी दूरी पर है, पंद्रह एम की। उन दो अठारह इंटू पंद्रह होल्स की संख्या लिख दी और कितनी दूरी पर उनको लिख दिया और टोटल लिख दिया, और उस पूरे पे हमने डायमेंशन लाइन बना दी। क्या बना दी हमने पूरे पे, ये डायमेंशन लाइन हमने इस पर बना दिया, ठीक है।
तो इस प्रकार हम क्या कर सकते हैं, एक समान दूरी पर जो दूरी होती है तो हम उनको एक साथ इस प्रकार दर्शा सकते हैं, ठीक है। और एक होल पर उसकी क्या करते हैं, हम साइज लिख देते हैं कि कितने होल हैं और उसकी कितनी साइज है। इस प्रकार हम इसको समान दूरी पर डायमेंशन को दर्शाते हैं। अब देखिए उसके बाद आता है काउंटर सिंक और काउंटर बोर। काउंटर सिंक क्या होता है और काउंटर बोर क्या होता है। काउंटर सिंक का मतलब होता है एक टेपर भाग में, यानी जैसे ये कोई होल है, ठीक है, अब ये, ये कोई, अब इसमें क्या कर रहे हैं हम, एक पैंतालीस डिग्री या कोई भी कोण पर हम क्या कर रहे हैं, उस पर ऊपर से टेपर भाग पर क्या कर रहे हैं हम, कट कर रहे हैं, उसमें होल कर रहे हैं, ठीक है। तो ये तो क्या होता है, काउंटर सिंक होता है। क्या होता है ये, काउंटर सिंक होता है। और काउंटर बोर का मतलब होता है जैसे हमारा ये क्या है, ये, ये कम होल है और इसमें हमने इसको क्या कर दिया, एक बड़ा होल बना दिया। क्या बना दिया इसमें हमने, एक बड़ा होल बना दिया। ये तो ये, ठीक है, तो ये तो आपका क्या होगा, काउंटर बोर, यानी टेपर में एक होल करना, उसे हम क्या कहते हैं, काउंटर सिंक कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, काउंटर सिंक, यानी सी एस के कहेंगे। क्या कहेंगे इसको हम, काउंटर सिंक कहेंगे, सी एस के, ठीक है, काउंटर सिंक। और ये क्या होता है, यानी एक, यानी नीचे वाला जो होल है उससे हमने एक बड़े साइज में एक और होल कर दिया वो कम दूरी पर, उसे हम कहते हैं काउंटर बोर, यानी सी बी आर. इसको क्या कहेंगे हम, काउंटर बोर कहेंगे। तो देखिए काउंटर सिंक की स्थिति, यानी काउंटर सिंक सी एस के रूप में व्यक्त करते हैं। कितने कोण पर है, ये नब्बे डिग्री कोण पर है, और यानी जो व्यास है उसका जो कितना है वो चौदह रहेगा। यहाँ पर देखिए, तो देखिए फाइव कितना है इसका, फाइव जो रहेगा वो चौदह है, कितना है, फोर्टीन है, ठीक है। तो देखिए कुछ भी हो उससे हमें मतलब नहीं है, हमें तो देखना है कि इसको डायमेंशन हम कैसे देते हैं। तो देखिए यानी सी एस के उसके यानी उसका क्या लिखेंगे, सबसे पहले डायमेंशन के लिए क्या लिखेंगे, उसको हम क्या दे रहे हैं, सी एस के यानी डायमेंशन क्या दे रहे हैं हम, काउंटर सिंक करना है, कितने डिग्री करना है, नब्बे डिग्री करना है, और नब्बे डिग्री पर उसको किस व्यास में करना है, फाइव ग्यारह, यानी आपको व्यास कितना करना है, ग्यारह लेकर के इस तरह से डायमेंशन लिखते हैं। यह नब्बे डिग्री का अर्थ क्या होता है यहाँ पे कि काउंटर सिंक नब्बे डिग्री कोण बना हुआ है, और उसका जो क्षेत्र का जो क्या है फाइव यानी जो व्यास है वो कितना है, ग्यारह है। और काउंटर बोर के लिए हम सी बी आर का, यानी जो काउंटर सिंक और काउंटर बोर के लिए सेम तरीके से देते हैं, यहाँ पे सी एस के जगह क्या लिख देंगे, सी बी आर लिख देते हैं। तो ठीक है, देखिए कैसे देते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो हम डायमेंशन दे रहे हैं, यहाँ पे जो हम डायमेंशन दे रहे हैं तो इसकी जो डायमेंशन यानी ये क्या है, काउंटर बोर है, ये क्या है, सी बी आर है, ठीक है, ये सी बी आर यानी काउंटर बोर है, ठीक है। और ये जो आपका, ये आपका ये सी एस के क्या है, काउंटर सिंक है, ये क्या है, काउंटर सिंक है, ये भी क्या है, काउंटर सिंक है, अब काउंटर सिंक के लिए जब डायमेंशन हम कैसे दे रहे हैं, काउंटर सिंक यानी नब्बे डिग्री पे, हमें अब कैसे डायमेंशन देंगे इसकी, इसकी जो डायमेंशन देंगे इस प्रकार देंगे सी एस के नब्बे, ठीक है, और इसको इंटू फाइव कितना है इसका ग्यारह, यहाँ पर दे रखा है इसका चौदह, कितना दे रखा है फाइव चौदह। तो इस प्रकार इसकी डायमेंशन, तो सी एस के मतलब इस पर काउंटर सिंक करनी क्या करनी है, काउंटर सिंक करनी, ये काउंटर सिंक तरीका है, यानी टेपर में क्या करना है, होल करना, काउंटर सिंक। और इसका जो काउंटर सिंक कितने व्यास पर करनी है हमें चौदह के, कितने व्यास पर करनी है फाइव चौदह व्यास पर करनी है। और कितने डिग्री पे करनी है, नब्बे डिग्री के कोण पर ये काउंटर सिंक करनी है। ये जो ये जो कोण आएगा, ये टोटल कोण आएगा, जो ये कोण कितने का रहेगा, नब्बे डिग्री का रहेगा, ठीक है। अब ये जो काउंटर बोर के लिए, किसके लिए, काउंटर बोर के लिए दिया हुआ है, यानी सी बी आर यहाँ लिखा हुआ है काउंटर बोर, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है फाइव टेन, यानी ये जो ये नीचे जो ये जो ये, ये जो वाला छोटा वाला होल है तो इसका जो कितना है फाइव टेन, ठीक है। और काउंटर बोर कितना किया गया है इस पर, इस पर काउंटर बोर कितने किया है, ये तो जो रहेगा फाइव टेन का रहेगा, ठीक है। और ये जो रहेगा ये क्या है, सी बी आर है, ये वाला जो ये वाला यहाँ पर दे रखा है सी बी आर है, ठीक है, काउंटर बोर है, ये काउंटर बोर लिख दिया। और इस कितना व्यास रहेगा इसका पंद्रह रहेगा। और उसके बाद कितनी गहराई में देते हैं इसको, इसका डीप भी हम इसके लिख देते हैं, डीप कितनी है इसकी चार है, कितनी दे रखी है चार। तो देखिए काउंटर बोर हम इस तरीके से देते हैं, ये काउंटर बोर के लिए काउंटर बोर कैसे देते हैं। अब यानी पहले तो होल बना हुआ, अब उस छोटे होल के ऊपर एक बड़ा होल बनाना, छोटे ऊपर के ऊपर हम उसको छोटा, छोटे होल के ऊपर एक थोड़ा बड़ा होल बनाना, उसे हम क्या कहते हैं काउंटर बोर कहते हैं। यानी बोर यानी होल के ऊपर एक बड़ा होल बनाना, उसे हम क्या कहते हैं काउंटर बोर कहते हैं। अब काउंटर बोर में कैसे डायमेंशन देते हैं, यानी ये, ये पहले इसकी डायमेंशन दी छोटे वाले के ऊपर, उसके ऊपर जो काउंटर बोर कितना करना है फाइव पंद्रह करना है, और कितना गहरा करना है उसको चार डीप करना है, गहराई कितनी रहेगी चार एम एम। और काउंटर सिंक के लिए क्या करते हैं, ये काउंटर सिंक है तो इसके लिए हम कैसे लिखेंगे, सी एस के लिखेंगे, क्या लिखेंगे सी एस के लिखेंगे। और सी एस के लिखेंगे और उसके बाद कितना लिखेंगे उस पर नब्बे डिग्री लिखेंगे, और नब्बे डिग्री के बाद उसमें क्या लिखेंगे, यानी फाइव कितना है इसका चौदह एम एम, ठीक है। इस प्रकार हम किसके लिए करेंगे, ये काउंटर सिंक के लिए डायमेंशन देते हैं। तो काउंटर बोर काउंटर सिंक के लिए इस प्रकार डायमेंशन देते हैं। उसके बाद चलते हैं रिपीटेड, यानी रिपीटेड जब क्या होते हैं रिपीटेड होल होते हैं, कैसे होते हैं रिपीटेड, तो उसके पुनरावर्ती वाले होते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीन होल ये हैं और तीन होल ये हैं, ये इनकी जो साइज़ है वो समान है। कैसी साइज़ है इनकी, समान है। जब समान साइज़ है तो उनके लिए जो डायमेंशन देनी, यानी कितने होल हैं, ये छः होल हैं और फाइव कितना रहेगा इनका व्यास छः हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से लिख दिया। उसके बाद यानी ये कितना है, अब ये अलग अलग क्या है, ये ये क्या है जो होल है ये अलग साइज़ के हैं, तो इनको हमने कितने हैं ये दो, कितने हैं ये? दो। तो कितनी बार रिपीट होंगे ये? दो बार। ये रिपीट कितने होंगे? छः बार। तो जितने बार रिपीटेड हैं यानी उनको उतनी बार हम उनकी उनकी संख्या लिख देते हैं, उनके साथ उनका क्या लिख देते हैं? व्यास लिख देते हैं। यानी होल की होल की जो डायमेंशन रहते हैं उसी प्रकार यानी रिपीटेड की डायमेंशन हम देते हैं, सेम होती है। और उनके जो मतलब गैप है वो हम नीचे दे रखा है। अब ये गैप कैसे दे रखा है इसमें हम इसको चैन डायमेंशन के रूप में दे रखा है ये, ठीक है। और पहला डायमेंशन दोनों तरीके इसमें यूज़ कर रखे हैं, ठीक है। तो रिपीटेड की डायमेंशन क्या देते हैं? रिपीटेड जितनी बार होल रिपीटेड है उसकी संख्या लिख देते हैं और उसके साथ उसके आगे उसका व्यास लिख देते हैं। इस तरीके से हम पुनरावर्ती की डायमेंशन देते हैं। आगे देखते हैं, अब स्क्रू थ्रेड यानी चूड़ियों के डायमेंशन कैसे देते हैं, यानी स्क्रू थ्रेड चूड़ियों के लिए स्क्रू थ्रेड, स्क्रू थ्रेड के लिए डायमेंशन कैसे देते हैं। स्क्रू थ्रेड की स्थिति में एम बारह एक पॉइंट दो सी आर एच। अब इनका मतलब क्या है देखिए, तो एम बारह का मतलब क्या है, इस तरह से डायमेंशन लिखनी चाहिए। इस तरह से हम डायमेंशन फुल तरह से डायमेंशन इस तरह देते हैं। यहाँ एम का मतलब होता है मैट्रिक थ्रेड, ठीक है। एम क्या है, एक मैट्रिक प्रकार की थ्रेड है, यानी पहले अक्षर का थ्रेड के प्रकार से होता है। पहला जो अक्षर क्या बताता है, थ्रेड का, थ्रेड का मैट्रिक थ्रेड है, ठीक है। ये स्क्वायर थ्रेड है, कौन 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 से प्रकार के थ्रेड है उसका हम नाम लिखते हैं, ठीक है। बारह का अर्थ है थ्रेड का मेजर व्यास, यानी यानी इसका व्यास कितना है, बड़ा वाला व्यास कितना है, बारह एम एम कितना है, बारह एम एम। उसके बाद एक पॉइंट दो एम का अर्थ है थ्रेड की पिच, यानी दो दांतों के जो बीच की दूरी वो क्या कहलाती है, पिच कहलाती है। थ्रेड की पिच कितनी है, एक पॉइंट दो, यानी दो दांतों के बीच की दूरी कितनी रहेगी, एक पॉइंट दो एम रहेगी। तथा सी का होता, सी का मतलब है टॉलरेंस, टॉलरेंस कितना है उसका थ्रेड का टॉलरेंस कितना है। टॉलरेंस का मतलब क्या होता है, उच्च सीमा और निम्न सीमा, यानी उसका कितना बड़ा और कितना कम कर सकते हैं, उनके जो बीच का अंतर है वो क्या कहलाएगा, टॉलरेंस कहलाएगा। और आर एच का मतलब होता है राइट हैंड साइड से, तो चूड़ी है वो किधर से कसी जाएंगी, यानी किधर से कसने वाली होनी चाहिए, राइट हैंड साइड से, यानी सीधे हाथ से कसने वाली चूड़ी बननी चाहिए। तो देखिए तो कैसे देते हैं इनके डायमेंशन हम, देखिए यहाँ पर दे रखा है कि यहाँ पर ये ये क्या है, चूड़ी बनी हुई है। अब चूड़ी को दर्शाने के लिए जो सिंबल है, देखिए चूड़ी ये हो गया, और इस पर हम इस प्रकार यहाँ दस से कट के ये जो ये हमने जो दर्शाया है, ठीक है, ये चूड़ी को दर्शाता है। क्या दर्शाता है, थ्रेड को दर्शाता है, ये थ्रेड को दर्शाता है, ये जो सिंबल है ये थ्रेड को दर्शाता है, तो ये थ्रेड का सिंबल होता है, ठीक है। अब कैसे दर्शा रखा है इसमें, हम एक लीड लाइन यूज़ कर रखी है, ठीक है, लीड लाइन का यूज़ करते हैं तभी तो समझाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिख रहा है एम, एम का मतलब है मैट्रिक, क्या है ये, मैट्रिक है, कौन सी थ्रेड है ये, मैट्रिक, यानी ठीक है मीट्रिक पद्धति वाली है। और इसका जो मीट्रिक पद्धति में ये बारह क्या है, ये बारह इसका डायमीटर है, यानी मेजर डायमीटर कितना है इसका, बारह एम एम है, ठीक है, कितने का है। और इसकी जो पिच है वो कितने दे रखी है, एक पॉइंट दो एम एम दे रखी है। दो दांतों के बीच की दूरी कितनी रहेगी उसमें, एक पॉइंट दो। अब दो दांतों के जैसे ये हमने दांते बनाए देखिए, अब यानी एक दांता ये हो गया आपका, एक दांता ये, ठीक है, ये, अब ये दांता और इस दांते के जो बीच की दूरी कितनी है, एक पॉइंट दो, यानी दो दांतों के जो बीच की दूरी क्या कहलाती है, वो पिच कहलाती है। और सी का मतलब यहाँ पर क्या है, जो सी का मतलब, सी का मतलब क्या होता है यहाँ पर देखिए, तो सी का मतलब होता है यहाँ पर टॉलरेंस। क्या मतलब होता है इसका मतलब यहाँ पे तो सी का मतलब थ्रेड की टॉलरेंस कौन सी होती है, यानी थ्रेड थ्रेड की जो हम सीमा है टॉलरेंस वो कौन सा दे रहे हैं। तो जैसे जैसे यानी हम टॉलरेंस का मतलब क्या होता है, जैसे ये हमने पचास का कोई व्यास का एक होल है, ठीक है, अब इस पर हमने पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो वन और इसमें माइनस पॉइंट जीरो वन इतना हमने टॉलरेंस, ये क्या कहलाता है, ये टॉलरेंस कहलाता है। क्या कहलाता है, ये टॉलरेंस, यानी उच्च सीमा और ये निम्न सीमा, ठीक है। ये यानी इस प्रकार हम किसी भी वस्तु की हमें नाप दर्शाते हैं उच्च सीमा और निम्न सीमा के रूप में, उसे हम क्या कहते हैं, टॉलरेंस कहते हैं। तो ये सी क्या दर्शा रहा है यहाँ पे, सी जो है आपका क्या बता रहा है, टॉलरेंस को बता रहा है। और आर एच का मतलब होता है राइट हैंड साइड से, ये चूड़ी कैसी कसनी चाहिए, राइट हैंड, ऐसे राइट हैंड साइड से कसनी चाहिए, यानी राइट साइड से, यानी राइट साइड से इस प्रकार ये कसनी चाहिए। तो ये इस प्रकार हम थ्रेड की क्या दर्शाते हैं, विमांकन दर्शाते हैं। देखिए अब ये आ गया लिमिट और टॉलरेंस क्या होता है। तो देखिए लिमिट यानी लिमिट का मतलब होता है, लिमिट दो प्रकार की होती है, उच्च सीमा और निम्न सीमा होती है। उच्च सीमा यानी ये, अब देखिए यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे देखें ये लिखा हुआ है तो पचास में प्लस जीरो पॉइंट जीरो दो जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगी, इसकी उच्च सीमा हो जाएगी। क्या हो जाएगी, पचास पॉइंट जीरो दो, ये क्या हो जाएगी, इसकी उच्च सीमा हो जाएगी, ठीक है, हाईएस्ट लिमिट हो जाएगी। उसके बाद क्या करते हैं, अब इसमें क्या है, पचास प्लस जीरो पॉइंट जीरो जीरो, अब इसमें कुछ भी जोड़ें तो जीरो जीरो जुड़ रहा है, तो इसकी क्या है, ये निम्न सीमा, ये क्या है, निम्न सीमा, और इसमें ये जोड़ दें तो ये उच्च सीमा, और ये जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा, निम्न सीमा। तो इस यानी उच्च सीमा और निम्न सीमा, और उच्च सीमा और निम्न सीमा का जो अंतर होता है वो क्या कहलाता है, टॉलरेंस कहलाता है, जिसे हम टॉलरेंस कहते हैं, ठीक है। अब टॉलरेंस दो तरीके से देता है, दिया जाता है। टॉलरेंस कितने तरीके से देते हैं, दो तरीके से। एक तो होता है यूनिलेटरल, जब क्या होता है उच्च सीमा ही होती है केवल, ठीक है, यानी ठीक है, यूनिलेटरल मतलब होता है एक साइड ही, जब अब पॉइंट जीरो जीरो वन का तो कोई मतलब ही नहीं है, केवल हम एक साइड में दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं, हाँ प्लस जीरो पॉइंट जीरो दो, ये होगा यूनिलेटरल, यानी एक साइड में जब हम डायमेंशन जब देते हैं तो सीमा तो उसे हम कहते हैं यूनिलेटरल। अब जब दोनों साइड में देते हैं, अब दोनों साइड में दिया दिया जाता है उसे कहते हैं बायलेटरल। जब दोनों साइड में दिया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं बायलेटरल, और एक साइड में दिया जाता है उसे हम कहते हैं यूनिलेटरल, समझे। तो इस होल के लिए हम टॉलरेंस कैसे दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं इसके लिए, ये पचास का होना चाहिए। अब पचास से फिक्स तो पचास का बनता ही नहीं है, अब पचास से ये थोड़ा क्या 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 होना चाहिए, टॉलरेंस कितना हो सकता है इसका, जीरो पॉइंट दो एम थोड़ा ये ज़्यादा बड़ा बन सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये टॉलरेंस इसके लिए दिया हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं टेपर, यानी जब टेपर कोई भाग टेपर बनाना है तो टेपर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसका ज़्यादा व्यास है और यहाँ पे व्यास कितना है इसका फाइव छत्तीस पॉइंट पाँच है, यहाँ कितना है, तो इसमें कितना टेपर है। अब टेपर कितने डिग्री का है, तो टेपर भाग को दर्शाने के लिए तो ऐसे ही एक समांतर लाइन खींचते हैं, जो हमारी क्या होती है क्षैतिज लाइन के समांतर लाइन होती है, और उनके बीच में क्या लगाएंगे, तीर का निशान लगाएंगे, और तीर को एक क्षैतिज लगा करके और उसके ऊपर लिख देते हैं ये कितने डिग्री का कोण है। इस प्रकार हम टेपर भागों की क्या देते हैं, डायमेंशन देते हैं, ठीक है। तो टेपर भागों की तो डायमेंशन है और टेपर का अनुपात लिख देते हैं कि यानी ये कितना अनुपात है, एक अनुपात बीस, कितना दे रखा है, बीस पर एक एम एम, कितना है, बीस पर एक एम एम।
अब देखिए यानी इस प्रकार इसकी डायमेंशन कैसे देते हैं, यानी दोनों के बीच में तीर निशान लगाकर और क्षैतिज रेखा खींच करके उसके ऊपर हम क्या लिख देते हैं, इसकी डायमेंशन लिख देते हैं, कितना डिग्री का टेपर है। तो इस प्रकार टेपर भाग में डायमेंशन देते हैं। उसके बाद देखिए ये ग्यारह नंबर है, तो देखिए यानी डायमेंशनिंग ए कॉर्ड, यानी जीवा की डायमेंशन क्या होता है, जीवा क्या होती है, कोई भी वृत्त के अंदर जो खींची गई रेखा है वो क्या कहलाती है, जीवा कहलाती है। सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, वृत्त का केंद्र होता है, सबसे बड़ी जीवा वृत्त का केंद्र होता है। तो देखिए अब जीवा के लिए, अब यहाँ से ये क्या है, यहाँ से ये जो जीवा है ये जीवा होगी, तो इस जीवा के लिए हम क्या कर देंगे, पहला डायमेंशन ये क्या करेंगे, एक डायमेंशन रेखा का यूज़ करेंगे और उसके ऊपर एक्सटेंशन लाइन लगाएंगे और उसके ऊपर बीचों बीच में क्या लिख देते हैं, उसकी हम डायमेंशन लिख देते हैं, ठीक है। ऐसे यहाँ पे इसकी जो जीवा है, इसकी जो ये डायमेंशन ये दे रखी है, तो जीवा की डायमेंशन हम कैसे देते हैं, उस जीवा की लंबाई के ऊपर एक्सटेंशन लाइन बनाएंगे और उनके बीच बीच में डायमेंशन लाइन बनाकर ऊपर सीधा सीधा क्या लिख देते हैं हम उस पर क्या लिख देते हैं, उसकी नाम लिख देते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, जीवा की विमांकन, डायमेंशन ऑफ ए कॉर्ड कहते हैं, ठीक है। अब उसके बाद चलते हैं, ये बारहवां नंबर है, ठीक है। आर्क और त्रिज्या का डायमेंशन ऑफ आर्क। अब जब आर्क की जब डायमेंशन देते हैं, यानी उसके लिए जीवा के लिए तो हम सीधी रेखा यूज़ करते हैं, लेकिन अब आर्क के लिए क्या यूज़ करते हैं, आर्क के रूप में ही हम डायमेंशन देते हैं। कैसे देते हैं, आर्क के ही रूप में डायमेंशन हम देते हैं। यानी जो हमारा आर्क बना हुआ है उसके पैरेलल में एक और आर्क बनाते हैं और उसके ऊपर दोनों साइड में क्या बनाते हैं, इसमें तीर के निशान बनाते हैं और क्या लिखते हैं उसके ऊपर सीधा सीधा क्या लिख देते हैं हम, डायमेंशन उसकी नाप लिख देते हैं। इस प्रकार हम क्या करते हैं, त्रिज्या की और आर्क की हम डायमेंशन देते हैं। आगे देखते हैं, आगे है आपका ये तेरह नंबर पर, ठीक है। तो देखिए कम चौड़ाई के डायमेंशन, जब चौड़ाई बहुत कम हो तो उसमें हम तीर के निशान नहीं बना सकते हैं। जैसे ये चौड़ाई है तो इसमें तीर के निशान तो बनेगा ही नहीं, तो उसके लिए हम पैंतालीस डिग्री पे क्या करते हैं, उसमें आड़ी रेखा खींच देते हैं, आड़ी रेखा खींच देते हैं। देखिए तीर के सिरे का तीर रेखा रेखा यानी इंक्लाइंड रेखा खींच लेते हैं, बनाकर कम चौड़ाई के विमांकन दिए जाते हैं। यानी तीर की जो सिरा होता है, तीर के सिरे की जगह पर हम क्या करते हैं, तो तीर का जो सिरा होता है वहाँ पर उसकी जगह क्या करते हैं हम तीरक रेखा खींच देते हैं। जैसे ये तिरक रेखा खींच रखी है, ठीक है, तिरक रेखा खींच करके और डायमेंशन हम उस पर देते हैं। तो कैसे डायमेंशन देते हैं, ये तिरक रेखा खींच रखी है, ठीक है। तो तिरक रेखा जैसे ये हमने यहाँ पर दे रखा है, तो इसका मतलब ये यहाँ से यहाँ तक कितना चार पॉइंट पाँच है और यहाँ से यहाँ तक कितना है ये तीन पॉइंट पाँच पाँच है, और ये जो इन अब यहाँ पर कितना छः है, ये तीन पॉइंट पाँच है, ठीक है। तो यानी हमें तीर की जगह, यानी तीर तो बाहर बना देते हैं और उनके बीचों भी जब जगह कम है तो वहाँ पर क्या करते हैं, एक तिरक रेखा का हम यूज करते हैं। तो कम चौड़ाई की जब डायमेंशन देने के लिए हम तिरक रेखा यूज करते हैं, किसकी जगह, तीर के निशान की जगह हम तिरक रेखा यूज करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे है चौदह नंबर पर है आपका बेलनाकार और गोलाकार। जब कोई भाग बेलनाकार है या गोलाकार, बेलन क्या होता है, खोखला होता है, गोलाकार टुक कैसा होता है, ठोस आकृति होती है। तो देखिए त्रिज्या के लिए यानी व्यास के लिए हम फाई का यूज़ करते हैं, त्रिज्या के लिए हम आर का यूज़ करते हैं, और वर्ग के लिए हम वर्ग जैसा एक छोटा सिंबल यूज़ करते हैं अगर वर्ग बना हुआ है। और स्फेरिकल यानी गोलाकार त्रिज्या के लिए स्फेयर यानी एस का मतलब होता है गोला और आर का मतलब त्रिज्या, और अगर गोलाकार का व्यास है तो उसके लिए फाई का यूज़ करेंगे, ठीक है।
तो आपको याद रखना है कि गोलाकार त्रिज्या के लिए एस आर और गोलाकार व्यास के लिए एस फाइव का यूज करते हैं। तो देखिए कैसे करते हैं, यानी ये तो क्या है, ये गोलाकार भाग है, यानी यहाँ पे गोलाकार दर्शाया नहीं है, लेकिन ये कैसा है, गोलाकार। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या दे रखा है, फाइव, कितना चालीस, इसका कितना गोलाकार यानी वृत्ताकार है, ये एक तरह से बेलनाकार है, तो गोलाकार नहीं है, क्या है ये, सॉरी हाँ यानी कैसा है ये, वृत्ताकार भाग है। कैसा है ये, वृत्ताकार। अगर गोलाकार होता तो ऐसे यूज़ करते, केवल ये क्या है, वृत्ताकार है। वृत्ताकार के लिए क्या यूज़ कर रहे हैं हम, फाइव यूज़ कर रहे हैं, ये वृत्ताकार है, ठीक है। और ये आपका कैसा है, ये भी वृत्ताकार है। ये रेडियस के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, आर यूज़ करते हैं, और बीचों बीच में रेडियस यानी रेडियस का जो केंद्र होता है वहाँ बीचों बीच में इसके क्या देते हैं हम, डायमेंशन देते हैं। ऐसे ये आर रेडियस है। अब यहाँ पे देखिए आप लोग, ये तो क्या है यहाँ पर, ये तो क्या वृत्ताकार के लिए डायमेंशन है, और ये क्या डायमेंशन है, एस फाइव पचास। एस का मतलब होता है यहाँ पे यानी गोलाकार भाग है। कैसा है ये, ये गोला बनाए हैं, ठोस आकृति बनी है। कैसी बनी है, ठोस आकृति है। और इसका जो व्यास है वो कितना दे रखा है, पचास एम एम, यानी ये गोलाकार भाग है जिसका व्यास कितना दिया हुआ है, पचास। यानी गोलाकार भागों के डायमेंशन इस तरीके से देते हैं। और यानी गोलाकार त्रिज्या के लिए अब ये, ये जो गोलाकार त्रिज्या है, ठीक है, इसके लिए एस आर, यानी एस का मतलब गोला और आर का मतलब त्रिज्या, कितनी तरह की इसकी बारह है। तो गोलाकार त्रिज्या के लिए एस आर यूज़ करते हैं, ठीक है। गोलाकार त्रिज्या के लिए किसका यूज़ करते हैं, एस आर का। और गोलाकार व्यास के लिए हम एस फाइव का यूज करते हैं। अगर हमें कोई स्क्वायर बनाना हो, क्या बनानी है, कोई स्क्वायर में आकृति बनानी है, स्क्वायर एक प्रकार के नट होते हैं, स्क्वायर प्रकार के नट होते हैं, ठीक है। तो यानी जो सिंबल इस तरीके से होता है वहाँ पे स्क्वायर बनाते हैं। क्या बनाते हैं उस वहाँ पे क्या बनाते हैं, स्क्वायर। ये स्क्वायर नट है, ये क्या है, स्क्वायर नट है यहाँ पे। तो उसके लिए हमने कैसे समझाएंगे, ये हमने फाइव का सिंबल यानी किसका सिंबल बना दिया, स्क्वायर का सिंबल बना दिया, उसमें और डायमेंशन लाइन के ऊपर सीधे सीधा उस पर लिखते हैं। क्योंकि अब एलाइन सिस्टम में क्या होता है, हम एक या तो सीधे पढ़ सकते हैं या राइट साइड से पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर कैसे पढ़ रहे हैं हम, राइट साइड से पढ़ रहे हैं। तो राइट साइड से पढ़ रहे हैं तो इसमें डायमेंशन कैसे लिखेंगे, डायमेंशन लाइन बनाएंगे, दोनों तरफ एक्सटेंशन लाइन बनाएंगे, ऊपर उसके ऊपर लिख देंगे कि ये जो क्या है, एक ये एक स्क्वायर है। कैसा है, एक स्क्वायर का चिन्ह बना देंगे और उस पर क्या लिख देते हैं, उसकी नाम लेते हैं। इस प्रकार हम स्क्वायर की डायमेंशन, तो यानी ये किसके लिए, वृत्ताकार भाग के लिए डायमेंशन इस तरीके देते हैं, त्रिज्या के लिए इस प्रकार डायमेंशन देते हैं, और किसके लिए, यानी गोलाकार भाग के लिए डायमेंशन, इस गोलाकार व्यास के लिए इस प्रकार और गोलाकार त्रिज्या के लिए इस प्रकार हम डायमेंशन देते हैं, और किसके लिए, वर्गाकार भाग के लिए इस प्रकार हम डायमेंशन देते हैं। तो हमने क्या क्या पढ़ा, तो दोस्तों हमने आज डायमेंशन के कितने प्रकार हैं डायमेंशन की, और डायमेंशन के जो तत्व हैं उनकी जो डायमेंशन हम कैसे देते हैं। तो जैसे देखिए यानी गोलाकार भाग के लिए, यानी वृत्ताकार भाग के लिए और टेपर भागों के लिए, ठीक है, इन सभी को हमने एक एक करके धीरे धीरे पूरा पढ़ लिया है। तो आप लोग अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी तरह से पसंद आ रही है तो please like share and subscribe ज़रूर करें सभी लोगों को, और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें, ठीक है। और आ, हम इससे आगे जो चैप्टर पढ़ाने वाले हैं इसके न्यूमेरिकल के बारे में पढ़ाएंगे, यानी यानी इसमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।